चलो ओके नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं CA SANKALP KANSTIYA। स्वागत है आपका इस नए सेशन में on derivatives analysis and valuation. क्या आप आज भी कुछ नया सीखने के लिए तैयार है पब्लिक? तो चलो यार, शुभ काम में देरी किस बात की। सो स्टार्ट करने वाले हैं आज अपन futures. So options done and dusted हो गया है। कुछ चार पांच सम्स आप लोग को होमवर्क के लिए दिए थे, I hope आप लोग ने कर लिए थे। And in case in case uh, कुछ उसमें डाउट्स, आई थिंक फरी को एक दो डाउट्स थे है, तो will see after the lecture या कभी बीच में जब भी अपने को टाइम मिलेगा अपन उसको भी री गो थ्रू कर लेंगे, राइट। चलो सो आज स्टार्ट करते हैं। फ्रेश स्टार्ट है तो फ्रेश चीजों से स्टार्ट करना चाहिए। And today we are going to start with something called as futures, something called as futures. तो आप लोगों को याद है ऑप्शंस का जब मैंने फर्स्ट सेशन स्टार्ट किया था मैंने आप लोगों को कुछ बोला था, अगर आप लोगों को याद हो तो वो याद करके बोलो क्या बोला था मैंने। ऑप्शंस का मेरा जो फर्स्ट सेशन था उसमें मैंने कुछ बोला था आप लोगों को, क्या याद करने की कोशिश करो जरा, बोलो बोलो, टेल टेल। अरे याद करो रे पगलो, मैंने तुम लोगों को बोला था कि treat each part of this chapter as a separate chapter, correct, that's there, that's true, nice point पता थी। बट उससे इंपॉर्टेंटली मैंने आप लोग को बोला था कि आज है ना भूल जाओ कि तुम लोग सीए इंस्टीट्यूट के सीए फाइनल के स्टूडेंट बन के मेरे पास आए हो, तुम लोग आज मेरे स्टूडेंट हो और मैं तुम लोग को मेरे तरीके से बताऊंगा ऑप्शंस को कैसे पढ़ना है। और फिर बाद में मैंने आप लोगों को क्या बोला था याद है कि उस बेसिस पे मैं प्रैक्टिकली बताऊंगा आपको कैसा होता है। फिर अपन लोग ने ट्रेडिंग किया था ऑप्शंस का फर्स्ट सेशन में ही, तो एग्जैक्टली आप मेरे स्टूडेंट हो, एग्जैक्टली फरीन। सो आज जब मैं नया चैप्टर चालू कर रहा हूं अपने लिए फ्यूचर्स, ऑप्शंस, फॉरवर्ड्स अपन लोग ने इंडिपेंडेंट ही किया है, तो आज जब मैं फ्यूचर्स चालू कर रहा हूं ना तो मुझे वापस से वही थीम चाहिए, वही वापस से सीन चाहिए। क्या आप आज भूल जाओ कि आप लोग फाइनल के स्टूडेंट हो, कोई बहुत तोप लोग हो, नहीं, आज आप एक नॉर्मल स्टूडेंट हो जो मेरे पास प्रैक्टिकली फ्यूचर्स सीखने आए हो। कैसे ऑप्शंस के ऊपर आप लोग का ग्रिप है, क्यों पता है वो फर्स्ट सेशन अपना इतना स्मूथ था, इतना फ्रूटफुल था, तो बेस फाउंडेशन बहुत स्ट्रांग था अपना। And that is where you could think, evaluate, question, critically answer. And वही सेम चीज मैं चाहता हूं अपन फ्यूचर्स के लिए भी यूज करें। क्या बोलता है पब्लिक, राइट? सो बस यही एक ही वापस से मेरे को रिक्वेस्ट है आप लोग सब लोग से कि आज भी आप लोग ऐसे ही सोचोगे जैसे तुम लोग मेरे स्टूडेंट हो। भूल जाना कि आईसीएआई का तुम लोग का कुछ कनेक्ट है, आज प्रैक्टिकली बताऊँगा तुम्हारे को फ्यूचर्स कैसे ट्रेड होता है। और फिर कल से तो वही घोड़े वही मैदान, वो तो जो तुम लोग इंस्टीट्यूट के मॉड्यूल के सम्स कराने हैं, मॉड्यूल इंस्टीट्यूट का तरीका करवाना है, उसको तो फॉलो करना ही है, कोई डाउट ही नहीं है। बट प्रैक्टिकली समझ लेते हैं और फिर कनेक्ट करते हैं कौन ना बोल रहा है। राइट गाइस? तो चलेगा वो अप्रोच सही लगा था तुम्हारे को? भाई वो अप्रोच सही लगा था कि नहीं तुम्हारे को पूछ लूँ। तुम लोग बोलते हो हाँ सर सही अप्रोच था, इससे हमारा ऑप्शन स्ट्रांग है, तो उसी को अपन लोग रेप्लिकेट करें ना यार फ्यूचर्स में फिर, वरना तुम लोग बोलो नहीं नहीं सर आप तो सीधा आईसीआई पढ़ाओ सर, हमारे को तो उससे ही लेना देना है, तो अब क्या ही बोल दूँ, है कि नहीं? चलो चलो ओके, सो लाइव वालों से ग्रीन सिग्नल आ चुका है, तो बात करते हैं फिर इस बात पे कहानी को आगे बढ़ाते हैं। अरे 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 क्या बात है, क्या बात है। चलो so let the game begin. क्या आप लोग को फॉरवर्ड याद है? फॉरवर्ड, इससे मैं थोड़ा कनेक्ट करूँगा फ्यूचर्स को, इससे मैं कनेक्ट करूँगा थोड़ा फ्यूचर्स को, ठीक है? क्या आप लोग को फॉरवर्ड याद है? फॉरवर्ड, फॉरवर्ड, हम्म हम्म हाँ हम्म है बस। तो फॉरवर्ड में क्या होता था याद करो, फॉरवर्ड में क्या होता था याद करो, उसमें आपको याद दिलाता हूँ। सपोज आप हो मिस्टर एक्स, ठीक है, आप जाते थे बैंक के पास, ठीक है, और आप जाके बैंक को क्या बोलते थे, या तो आप इंपोर्टर हुए या तो आप एक्सपोर्टर हुए। थोड़ा बैंक को पीछे ले लेते अपन, ठीक है, हम्म, या तो आप इंपोर्टर होते थे या तो आप एक्सपोर्टर होते थे, बराबर है। अगर आप इंपोर्टर होते थे तो आप बैंक को जाके क्या बोलते थे कि बैंक मुझे है ना से यूएसए में दो महीने के तीन महीने के बाद दो लाख डॉलर पहुंचाना है, दो लाख डॉलर पहुंचाना है, बराबर है। तो तीन महीने के बाद मुझे आज से फॉर एग्जांपल आज है फर्स्ट ऑफ जैन, और से तीन महीने के बाद मतलब फर्स्ट ऑफ अप्रैल को मैं तेरे पास आऊँगा, बैंक तू मुझे दो लाख डॉलर देना और वो दो लाख डॉलर मैं यूएसए में मेरा जो पार्टी है उसको मैं ट्रांसफर कर दूँगा। ऐसा ही कुछ आके अपना इंपोर्टर बोलता है, बराबर है, बैंक को, और बैंक बोलता है ठीक है no problem, but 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 आप क्या बोलते हो फॉरवर्ड में क्या होता है एक यूनिक चीज, आपने बैंक को जाके बोल दिया कि बैंक एक काम कर, मुझे तीन महीने बाद दो लाख डॉलर चाहिए। बैंक ने बोला ठीक है तीन महीने बाद तेरे को दो लाख डॉलर दिया।
तीन महीने बाद आप गए, बैंक ने आपको दो लाख डॉलर दिया। बट और क्या होता है फॉरवर्ड में, और क्या होता है? बोलो बोलो, चल चल। करेक्ट। अब जिस दिन आपने ये बैंक को जाके बोला कि बैंक तीन महीने बाद डॉलर लेने आऊँगा, डॉलर रेडी रखना, उसी दिन आपने तीन महीने बाद का रेट फ्रीज कर दिया। ऐसा होता था कि नहीं होता था? उसी दिन आपने तीन महीने बाद का रेट फ्रीज कर दिया। तो से फॉर एग्जांपल आज रेट चल रहा है one dollar equal to rupees ninety five और एक महीने बाद होने वाला है one dollar equal to hundred, तो ये फॉरवर्ड रेट आप क्या कर देते थे? फ्रीज कर देते थे। बराबर है। अब जब आप उसके पास जाओगे, किसके पास? बैंक के पास जब आप जाओगे तब क्या होगा? तब क्या होगा मेरे को बोलो, तब आप उसको क्या दोगे? तीन महीने बाद जब आप बैंक के पास जाओगे तब सिनारियो क्या होगा? तब सिनारियो कुछ ऐसा होगा कि दो lakh dollar multiply by hundred rupees per dollar के हिसाब से आप उसको दो करोड़ रुपए दे दोगे। बराबर है। जैसे ही आपने ये दो करोड़ रुपए दिए, बैंक आपको दो लाख डॉलर दे देता था और आप डॉलर आपके जो एक्सपोर्टर जिसने एक्सपोर्ट किया है आपको, आप इंपोर्टर हो, आप उसको पैसा दे देते थे। Game over, deal close. Do you remember all of this? याद आया आप लोग सब लोग को? बराबर है। वैसे ही अगर आप समझो एक्सपोर्टर थे तो आप क्या बोलते थे बैंक को कि बैंक मेरे पास से फॉर एग्जांपल अभी एक्सपोर्टर है आ, अपना लंदन से अपन लोग लंदन पे एक्सपोर्ट किया है, लंदन वाला इंपोर्टर है, अपने पास एक लाख पाउंड आने वाला है आज से तीन महीने बाद। आप बैंक को क्या बोलते थे? सुन बैंक, तीन महीने बाद मैं तेरे को है ना पाउंड लाके दूँगा, तू मुझे सामने उसका रुपीस दे देगा क्या? बैंक बोलता था यस नो प्रॉब्लम डन, मैं तेरे को रुपीस दे दूँगा, बट कैन I से कितना रुपीस दूँगा वो अपन लोग आज का आज ही फ्रीज कर लेते थे। कितना रुपीस दूँगा वो अपन आज का आज ही फ्रीज कर लेते। एवरीबॉडी यस और no? Yes sir. So forward transaction आप लोगों को याद आ गया। मैं इसलिए कनेक्ट कर रहा हूँ क्योंकि फॉरवर्ड कनेक्टेड है, जैसा फॉरवर्ड है वैसे ही फ्यूचर्स है, सिर्फ एक दो पॉइंट here and there, that's it, बाकी सब एकदम अंडरस्टैंडेबल है। तो अब फॉरवर्ड में अपन लोग क्या करते थे, एक लाख पाउंड मेरे पास आया, एक लाख पाउंड मेरे पास आया, तीन महीने बाद मैं गया बैंक के पास, हम लोग ने तो फॉरवर्ड में रेट फ्रीज कर लिया था पहले ही, समझो एक पाउंड का था, जिस दिन मैं आया था फर्स्ट फर्स्ट ऑफ जैन को जिस दिन मैं आया था उस दिन था एक पाउंड का से रुपीज हंड्रेड एंड फाइव, हम लोग ने फ्रीज किया हंड्रेड एंड टेन कि भाई एक महीने बाद, तीन महीने बाद मैं जब आऊंगा तब मुझे एक पाउंड का हंड्रेड एंड टेन चाहिए। तो कहना इसे यहाँ पे अब जब मैं जाऊंगा तीन महीने बाद तो वो मुझे कितना, बैंक मुझे कितना रुपए दे देगा? बैंक बोलेगा कि हाँ भाई ठीक है, एक lakh pound into hundred and ten कितना हो गया? बोलो बोलो, चल चल, correct, rupees one point one crore, rupees one point one crore ये आपके अकाउंट में आ गया, ये आपके अकाउंट में आ गया। यहाँ पे दो करोड़ आपको देना पड़ेगा, दो लाख डॉलर आपको मिल जाएगा, आप आपके एक्सपोर्टर को भेज देना। क्या ये पूरा का पूरा कहानी याद है? फॉरवर्ड में अपन क्या करते थे, बराबर के नहीं? फ्यूचर्स, फ्यूचर्स ऑलमोस्ट सिमिलर है, बस यहाँ पे क्या होता है पता है क्या, यहाँ पे ये लोग क्या बोलते हैं कि सुनो, अब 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 फ्यूचर्स में ये लोग क्या बोलते हैं कि फ्यूचर्स में भी ऐसा ही कुछ सिनेरियो हो रहा है, ध्यान से सुनना से। But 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 scene क्या है कि सपोज मैं उधर जाके बोलता हूं बैंक को कि बैंक आज, अभी ध्यान से सुनना प्लीज, सेम एग्जांपल दे रहा हूं, उसी को मैं कंटिन्यू कर रहा हूं। सपोज मैं हूं मिस्टर एक्स, मिस्टर एक्स, और अब मैं क्या कर रहा हूं, वापस से बैंक के पास जा रहा हूं और बैंक को बोल रहा हूं सुन बैंक, मुझे है ना, मुझे है ना एक लाख डॉलर आने वाला है मेरे पास, मैं एक्सपोर्टर हूं, सपोज मैं एक्सपोर्टर हूं, मेरे पास एक लाख डॉलर आने वाला है, ठीक है, एट the rate आज का आज ही अपन लोग से फर्स्ट जैन है, आज ही अपन लोग ने भाव फिक्स कर लिया था कि भाई आज एक पाउंड का भाव है rupees hundred and five, but कुछ टाइम के बाद हो जाने वाला है हंड्रेड एंड टेन, हंड्रेड एंड टेन हो जाने वाला है, बराबर है। तो एक तीन महीने बाद तू मुझे ये दे देगा, बराबर है कि नहीं? अब समझो यहां पे बैंक की जगह पे स्टॉक एक्सचेंज घुसा देता हूं मैं। मुझे बताओ, फॉरवर्ड ट्रांजैक्शंस बैंक के साथ होता था, यहां पे मेरा ट्रांजैक्शन फ्यूचर्स में मेरा ट्रांजैक्शन किसके साथ होने वाला है? करेक्ट, बीच में कौन होने वाला है? बैंक नहीं होने वाला है, स्टॉक एक्सचेंज होने वाला है। क्या होने वाला है? Stock exchange.
दूसरा दूसरा दूसरा, यहाँ पे क्या हो रहा था पता है क्या? फॉरवर्ड ट्रांजैक्शन में क्या हो रहा था, मेरे को डिलीवरी एक्चुअल में लेना पड़ रहा था ना, डॉलर का ट्रांजैक्शन किया है, पाउंड का ट्रांजैक्शन किया है, एक्चुअली मेरे को रुपीस देकर डॉलर लेना पड़ रहा था और फिर बाद में डॉलर मैंने भेज दिया, या फिर मेरे पास पाउंड आया वो मैंने दिया एसेट और फिर बाद में रुपीस लिया मेरे पास। यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं होगा। यहाँ पे क्या हो जाएगा पता है क्या? सेटलमेंट हो जाएगा। यहाँ पे इंटरनल सेटलमेंट हो जाएगा। जी हाँ, यहाँ पे मैं ना कोई एक्चुअल बाइंग करूँगा ना कोई एक्चुअल सेलिंग कर रहा हूँ। मैं खाली यहाँ पे देखूँगा कि भाई मेरे रेट में क्या डिफरेंस है, खाली वो जो रेट डिफरेंस है उसका मेरे को पैसा दे देना। That basically is called as futures. So क्या आप रियल में बाय कर रहे हो क्या? नहीं। क्या आप रियल में सेल कर रहे हो क्या? Answer is no. And that is where futures comes into the pictures. That is where futures comes into the picture. यहाँ पे तो आप एक्चुअली डॉलर लेकर जाओगे, पाउंड लेकर जाओगे और उससे रुपीस लोगे। यहाँ पे तो आप एक्चुअली, अ, रुपीस से पाउंड अपना डॉलर में कन्वर्ट करोगे, एक्चुअली डॉलर का डिलीवरी लोगे, right? So there is actual delivery of the underlying asset in forwards. भाई बराबर कि नहीं? मेरा फॉरवर्ड में तो लिटरली वो ट्रांजैक्शन हो रहा है, बट फ्यूचर्स में ऐसा नहीं जरूरत है। मतलब अगर मैं रिलायंस के फ्यूचर में खेलता हूँ, जस्ट एक आपको एग्जांपल दे रहा हूँ, रिलायंस के फ्यूचर्स में खेलता हूँ तो फ्यूचर्स रिलायंस का जो कैश मार्केट है वो अलग है, फ्यूचर्स मार्केट अलग है। तो क्या मेरे को रियल में रिलायंस खरीदना है क्या? The answer is no, the answer is no. So यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट फ्यूचर्स और फॉरवर्ड्स का एक जो डिफरेंस है वो है, दो इंपॉर्टेंट डिफरेंसेस आपको दिखे होंगे। एक डिफरेंस दिखा होगा कि यहाँ पे है ना आप लोग ट्रांजैक्शन करते हो बैंक के साथ। अब, अब, अब मैं आपको और एक बोलता हूँ, फॉरवर्ड्स में, फॉरवर्ड्स में आपने बैंक के साथ ट्रांजैक्शन किया, समझो आप और मैं हूँ, ठीक है। अभी आप लोगों को पता है कि मैं, अ, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका जाके आया, तो मेरे पास बहुत सारा डॉलर पड़ा है। आप मेरे फ्रेंड हो, आप हो एक इंपोर्टर या एक्सपोर्टर, ठीक है। आपको सिर्फ फॉर एग्जाम्पल डॉलर चाहिए, आप इंपोर्टर हो, आपको डॉलर चाहिए, आपको पता है मेरे इस आदमी के पास बहुत सारा डॉलर पड़ा है, तो हो सकता है आप और मैं बैठे और अपन दोनों डिस्कशन करते हैं कि सुनना संकल्प, तेरे पास तो इतना सारा डॉलर पड़ा है, ऐसा काम करना तीन महीने बाद मेरे को है ना डॉलर का जरूरत है, तू तीन महीने बाद मेरे को तेरा डॉलर देगा क्या? मैं बोला दे दूँगा, बट आप बोलते हो कि नहीं पर प्राइस अभी का अभी फ्रीज कर ले। तो क्या ये पॉसिबल है क्या आप में और मेरे में? मैं आप लोगों को कुछ पूछ रहा हूँ, मुझे जवाब दो। आपको पता है कि मैं यूएसए से जाकर आया हूँ अभी, मेरे पास बहुत सारा डॉलर पड़ा है, मेरे पास पांच लाख डॉलर पड़ा है, ठीक है ना, मैं बहुत सारा डॉलर लेकर आया इंडिया, पड़ा है मेरे पास है अभी।
आपको पता है ये चीज कि मेरे पास वो डॉलर है, आप क्या करोगे, आप क्या करोगे, सुनो सुनो सुनो, क्वेश्चन पूछने दो एक सेकंड। आप और मैं, आप मेरे, आपको पता है कि भाई इस आदमी के पास डॉलर है, तो आप क्या करोगे, आप इंपोर्टर हो, आप क्या हो, इंपोर्टर हो, आपने यूएस से कुछ इंपोर्ट किया हुआ है, तीन महीने बाद आपको उसको पेमेंट करना है, तीन महीने बाद आपको उसको पेमेंट करना है। आप मेरे साथ एक डील कर लोगे कि संकल्प सुन भाई, आज है ना डॉलर का रेट चल रहा है 95, आज डॉलर का रेट चल रहा है 95, मुझे तीन महीने बाद तेरे पास से डॉलर चाहिए, तीन महीने बाद तू मुझे दो लाख डॉलर दे देना, यही वाला ट्रांजेक्शन, तीन महीने बाद तू मुझे दो लाख डॉलर दे देना और उसका अपन लोग आज का आज ही प्राइस फ्रीज कर देते हैं। मैं बोलता हूँ सौ डॉलर, सौ रुपया पर डॉलर, आपको भी लगता है ठीक है सौ रुपया बराबर है भाई, तीन महीने में उतना डॉलर का मूवमेंट भी हो जाएगा, तो सौ के ऊपर फ्रीज करते हैं। तो आप और मैं ऐसा कुछ प्राइसिंग फ्रीज कर सकते हैं या नहीं? सबसे पहला जवाब दो, बोलो, आप और मैं ये फ्रीज कर सकते हैं या नहीं? सब लोग का आंसर है नो। मैं पूछता हूं क्यों, क्यों नहीं कर सकते? महिमा नो बोल रही है, मीनल नो बोल रही है, चंदन नो बोल रही है, अरविंद नो बोल रहा है, काजल नाम नो बोल रही है, अब वो तो क्या एक को देख के सब नो बोल रहे हैं, प्रवीण नो बोल रहा है, जूही नो बोल रही है, भाई क्यों? ऑथोराइज डीलर नहीं है आप, क्या फर्क पड़ता है यार, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। तुम लोग देखिए ये लोग का यही प्रॉब्लम है, ये लोग है ना बहुत ज्यादा थियोरी में घुस जाते हैं। तो थियोरी में इन्होंने कहीं पढ़ा ऑथोराइज डीलर होना चाहिए and all of that rubbish. मेरे पास डॉलर पड़ा है, तेरे पास कैश पड़ा है रुपीज में, बराबर है, मेरे को मेरा डॉलर बेचने का है, तेरे को डॉलर, डॉलर चाहिए आगे भेजने के लिए, अपन दोनों ने डील किया, 95 का आज भाव चल रहा है, तीन महीने बाद सौ रुपए में देगा, बात खत्म, डील क्लोज, डन। कौन रोकेगा मेरे को? हाँ कौन रोकेगा मेरे को? आओ कौन रोकेगा मेरे को? आरबीआई, फेमा, वो सब साइड पे हटाओ ना भाई, इधर अभी फाइनेंस की बात चल रही है, क्यों तुम बीच में तुम्हारा इंडियन लॉ का रेगुलेशंस घुसा रहे हो? कोई जरूरत नहीं आरबीआई मेरे को कोई, मैं, मैं किसी आरबीआई को नहीं जानता हूं, मैं किसी फेमा को नहीं जानता हूं, हम लोग दो दोस्त हैं, हम लोग ने ट्रांजैक्शन किया, हमारा डील क्लोज हो गया है। तुम्हारे को कोई तकलीफ है क्या? वो आरबीआई, फेमा ये सब कब होता है? जब एकदम मतलब एकदम प्रोफेशनल वाला हो। यहाँ पे तो हम लोग दोनों बैठे हैं, बराबर है, खाना माना मस्त खा रहे हैं, कहीं पे बाहर गए थे खाना खाने के लिए, मैंने मेरे फ्रेंड को बोला सुनना मैं तो अभी यूएस गया था, मस्त डॉलर वॉलर लेकर आया हूँ। फ्रेंड को बोला, फ्रेंड ने बोला भाई तीन महीने बाद मुझे चाहिए दो लाख डॉलर, देगा क्या? मैंने बोला देगा। अरे सुन अभी भाव चल रहा है 95, तू कितने में देगा? सुन आज का आज ही भाव फ्रीज कर लेते हैं, तीन महीने बाद मैं देखो सौ रुपया पर डॉलर के हिसाब से देगा, चलेगा? चलेगा, चल डील क्लोज।
भाई हम लोग ने क्या किया पता है? We have entered into a forward, we have entered into a forward. और क्या ऐसा कर सकते हैं? हाँ कर सकते हैं यार, कौन ना बोलता है मुझे बताओ। फालतू में यार ये सब लॉ बीच में घुसाते हो, जिंदगी तुम्हारी बर्बाद हो जाएगी अगर कानून के हिसाब से ही चलने जाओगे। सारे नियम तोड़ दो, नियमों से चलना छोड़ दो, ये गाना है एक्चुअली। सो इसके लिए वो हटाओ। What we have done, I and my friend have entered into a forward transaction. I and my friend have entered into a forward transaction. और वो फॉरवर्ड ट्रांजैक्शन हम लोग ने कैसे किया? टेबल पे आमने सामने बैठकर। तो क्या फॉरवर्ड ऐसे कर सकते हैं? The answer is yes. So इसको बोलते हैं over the counter transaction, OTC. सुना होगा तुम लोग ने ओटीसी, ओटीसी सुना होगा तुम लोग ने, इसको बोलते हैं OTC, over the counter transaction. तो फॉरवर्ड में ये ओटीसी चलेगा। फॉरवर्ड में आप लोग दोनों ने अपने हिसाब से खुद का मनमानी के हिसाब से रेट सेट किया, एक खुद का कॉन्ट्रैक्ट बनाया और उस कॉन्ट्रैक्ट को फिर एग्जीक्यूट करो। और एग्जीक्यूट हुआ नहीं हुआ बीच में कोई रिस्पॉन्सिबल नहीं है, नो टेंशन। बट फ्यूचर्स में ऐसा नहीं होगा। फ्यूचर्स में जो इंटरमीडिएरी है वो कौन होगा? हाँ, वो ओवर द काउंटर नहीं होगा, वो कौन होगा? वो होगा मेरा स्टॉक एक्सचेंज। क्या आपको समझ में आया? सबसे पहला डिफरेंस, सबसे पहला डिफरेंस आपको समझ में आया? क्या डिफरेंस समझ में आया? कि फॉरवर्ड्स में क्या होता है, ओवर द काउंटर गेम हो जाता है। यहाँ पे क्या हुआ फ्यूचर्स में, देयर is a intermediary, और ये इंटरमीडियरी कोई एफा वेफा नहीं, बहुत ही स्ट्रॉन्ग इंटरमीडियरी है जिसको अपन प्यार से कहते हैं correct stock exchange. Are we clear everyone? So forward kind of आप और मैं भी बैठ के सेटल करें ना कुछ उसको तो कर सकते हैं, बट अगर मेरे को फ्यूचर्स में खेलना है तो क्या आप और मैं फ्यूचर्स में खेल सकते हैं क्या? नहीं, उसके लिए अपने को कौन चाहिए? स्टॉक एक्सचेंज। सबसे पहला पॉइंट फॉरवर्ड और फ्यूचर्स में सबसे पहला पॉइंट ऑफ डिफरेंशिएशन यही है। बाकी तो आपको लगेगा कि ये फॉरवर्ड जैसा ही है, ये फॉरवर्ड जैसा ही है, बट फॉरवर्ड्स में इंटरनल होता है, ओवर द काउंटर होता है। यहाँ पे कौन है बीच में? करेक्ट, स्टॉक एक्सचेंज बीच में है। It is called as futures are exchange traded. इसको क्या बोलते हैं? फ्यूचर्स आर, इसके, इसके देखो, इसका अगर मैं अगर एक ऐसा डिफरेंशिएशन बनाऊं ना, इसका मैं फॉरवर्ड्स का और फ्यूचर्स का सपोज मैं डिफरेंशिएशन बनाता हूं, पहला पॉइंट ऑफ डिफरेंशिएशन क्या मिला आपको? पहला पॉइंट ऑफ डिफरेंशिएशन क्या मिला आपको? फॉरवर्ड्स क्या है? करेक्ट, ओवर द काउंटर है।
Over the counter OTC. Futures क्या है? बोलो बोलो, चल चल। Correct, it is exchange traded. समझ रहे हो? अच्छा, अब मेरे को एक और दूसरी चीज मैं आप लोगों को बताता हूँ इसी से कनेक्टेड। फॉरवर्ड्स में जो कॉन्ट्रैक्ट बनता है मेरे और मेरे फ्रेंड के बीच में, आप में और मेरे के बीच में, समझ रहे हो? कहना इससे अभी मैंने तुम लोग के साथ एक डील किया, दो लाख डॉलर में दूँगा इतने इतने भाव पे और इस हिसाब से हो जाएगा, तीन महीने बाद आ जाए, बराबर है? अब से फॉर एग्जाम्पल अगले दिन मेरा और एक फ्रेंड आया, उसका भी सेम था, यूएस डॉलर चाहिए उसको, वो भी इंपोर्टर था, उसके साथ मैं कुछ और कस्टमाइजेशन करूँगा, समझ रहे हो? सो कैन आई से फॉरवर्ड्स में कस्टमाइज्ड कॉन्ट्रैक्ट बनता है, बट फ्यूचर्स में अपने को एक्सचेंज के थ्रू ट्रेड करना है तो कस्टमाइज्ड होगा या स्टैंडर्डाइज्ड कॉन्ट्रैक्ट्स होगा? बोलो बोलो, चल चल। वेरी गुड पॉइंट अरविंद, उस पर भी मैं आ रहा हूं। बोलो कहां पे कस्टमाइज्ड कॉन्ट्रैक्ट बनेगा और कहां पे स्टैंडर्डाइज्ड बनेगा? करेक्ट। सो यहाँ पे फ्यूचर्स में मेरा क्या बन जाएगा पता है? मेरा फ्यूचर्स फॉरवर्ड्स में सॉरी बनता है मेरा कस्टमाइज्ड कॉन्ट्रैक्ट। हर एक कस्टमर के साथ बैंक अलग फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट बनाता है, हर एक कस्टमर के साथ। बट फ्यूचर्स में हर एक के साथ ऐसा करते रहेगा ना एक्सचेंज, तो खत्म हो जाएगा जिंदगी, क्योंकि हर सेकंड पे नया नया फ्यूचर्स डीलिंग होते रहता है। सो फ्यूचर्स का एक्सचेंज ट्रेडेड है तो उसकी वजह से इनके कॉन्ट्रैक्ट्स क्या है? स्टैंडर्डाइज्ड कॉन्ट्रैक्ट्स। यहाँ पे क्या है? कस्टमाइज्ड कॉन्ट्रैक्ट्स। समझ रहे हो क्या? समझ रहे हो क्या? चलो अब मैं, मैं सुनो सुनो मेरा, मैंने आज क्या बोला है, आज कौन हूं मैं, मैं तुम लोग कौन हो? आज अपन दोनों में आईसीआई बीच में है क्या? अब तक जितने भी सेशन हुए एक ऑप्शन को छोड़ के आईसीआई बीच में खड़ा था, तो मैं उतना ही पढ़ा पा रहा था जितना आईसीआई को चाहिए, तुम उतना ही पढ़ना चाहते थे जितना आईसीआई चाहता है। अपन दोनों के बीच में एक बीच में बंदा है, उसके हिसाब से अपन दोनों पढ़ रहे हैं। अगर मैं ये नियम हटा दूं आईसीआई को, तो मैं आपको ऑप्शन जैसा मैंने फर्स्ट लेक्चर लिया था ना वैसे ही पढ़ाऊंगा, मतलब नो रूल्स नो नथिंग, सीधा प्रैक्टिकली। बट ठीक है, आज तो आज अपना वही वाला दिन है। सो अब मैं और एक एग्जांपल पे जा रहा हूं, तैयार हो क्या आप लोग? और एक एग्जांपल पे जा रहा हूं मैं, तैयार हो क्या? तो ऐसे ही एग्जाम्पल एग्जाम्पल से difference between forward and future भी समझ लेंगे और फ्यूचर भी समझ लेंगे।
बता रहा हूँ, बता रहा हूँ, समझ रहे हो? तो चलो, तो अब और कुछ चीजें, और भी कुछ पॉइंट्स है इन दोनों के डिफरेंशिएशन के, इन दोनों के डिफरेंशिएशन पे, वो अब मैं आपको बताऊंगा मेरे नेक्स्ट एग्जांपल से। तो यहाँ पे एग्जांपल आगे बढ़ेगा, यहाँ पे एग्जांपल आगे बढ़ेगा। अब एग्जांपल लेते हैं अपन लोग, कोई एक फिजिकल एसेट का एग्जांपल लेते हैं, फिजिकल एसेट का एग्जांपल लेते हैं। चलो बोलो, कोई भी एक फिजिकल एसेट बोलो जिसका ट्रेडिंग होता है, कोई फिजिकल एसेट जिसका ट्रेडिंग होता है। भाई फ्यूचर्स में तो हल्दी का भी ट्रेडिंग होता है फ्यूचर्स में, हाँ, बता रहा हूँ। नमक का तो नहीं, नेचुरल गैस का होता है, क्रूड ऑयल का होता है, बहुत सारी चीजों का होता है। चलो अपन लोग लेते हैं एग्जाम्पल, ले गोल्ड का लेते हैं। चलो अपन लोग गोल्ड का एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है। अब सुनो, फ्यूचर का भी तुम लोग को ट्रांजैक्शन लाइव चाहिए, देखते हैं फ्यूचर में। देखो मैं ज्यादा खेलता नहीं हूं जानबूझ के, क्योंकि मैंने बहुत पैसा, मैंने स्टॉक मार्केट में जो भी पैसा गवाया है ना वो फ्यूचर्स में गवाया है। क्यों? क्योंकि मैं सिस्टमेटिकली ट्रेड नहीं कर रहा था, मैं मतलब, बस करने के हिसाब से कर रहा था, तो इसके लिए फ्यूचर से मैं थोड़ा दूर रहता हूँ। हाँ, गोल्ड है, सिल्वर है, वीट है, very good very good correct. चलो गोल्ड का एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है। आओ, अब यहाँ पे सीन क्या है पता है क्या? आप और मैं हूं, कौन है? मिस्टर संकल्प है और स्टूडेंट्स है, ठीक है। तो कौन गोल्ड का व्यापारी बनना चाहेगा आप लोग में से? नाम बताओ, आप लोग में से कौन गोल्ड का व्यापारी है मुझे बताओ, मैं उसका एग्जांपल लेता हूं यहाँ पे। क्या बात है, चंदन बिटवा बोल रहे हैं सर मैं, मैं गोल्ड का व्यापारी हूं, मैं गोल्ड का व्यापारी बनना चाहूंगा। चलो ठीक, आ जाओ। तो से फॉर एग्जाम्पल अभी एक ट्रांजैक्शन होने वाला है चंदन बिटवा और संकल्प के बीच में, ठीक है। अब ध्यान से सुनना, ये देख, ये प्रवीण शक्तिमान के पीछे हटा है, शक्तिमान आज आया ही नहीं है, तू जबरदस्ती शक्तिमान शक्तिमान कर रहा है। चले जा देखो अभी, अब सुनो, अब सुनो ध्यान से सुन रहे हो, फ्यूचर्स और फॉरवर्ड्स का एक ट्रांजैक्शन के थ्रू एकदम इजीली पता चल जाएगा। अब सीन क्या है पता है क्या? अंदर का बात बता रहा हूं, प्लीज किसी को बोलना मत, प्लीज किसी को बोलना मत, लेक्चर मत लीक होने देना प्लीज। अब सुनो, <clears throat> अपना जो क्लासेस का बिजनेस है उसमें तुम लोग को तो पता ही होगा कैश का ट्रांजैक्शन होता है, प्लीज बोलना मत किसी को, पक्का ना? हाँ, टॉप सीक्रेट, आप में और मेरे में टॉप सीक्रेट। हाँ, तो आप लोग को ये तो पता ही होगा कि रोकड़ा का गेम बहुत होता है, सुना है कि नहीं तुम लोग ने, बराबर है कि नहीं? स्टूडेंट आता है, कैश देता है, हम उसको लेक्चर्स दे देते हैं, बात खत्म हो गया। तो क्या आप लोगों को पता है कि क्लासेस के बिजनेस में कैश जनरेशन बहुत होता है, हाँ या ना? पहले मुझे बताओ। ये एक बिजनेस है जहां पे मतलब बिंदास कैश जनरेशन हो सकता है, हाँ या ना? सबको पता है, ठीक है। तो हाँ, तो चलो ये बात तो आप लोगों को पता है कि सर हाँ कैश जनरेशन तो काफी अच्छा होता है। And, uh, Padmavati yes question mark, it's a yes, it's a yes, yes is a yes. So मेरे पास भी थोड़ा कैश आ गया था यार, थोड़ा ही आया, ज्यादा नहीं आया। मेरे पास भी बहुत सारे स्टूडेंट आ गए, रिजल्ट आया उस दिन, बहुत सारे स्टूडेंट आए इंटर से फाइनल वाले और ये वो। तो पब्लिक आया, सर फीस कितना है, सर इतना है, लो कैश लो, गए, कैश लिया दिया, कैश दिया गया, कैश दिया गया। तो बहुत सारे स्टूडेंट आए। आप लोग भी लेक्चर खरीदे होंगे तो कैश में कई बार खरीद लेते होंगे, तो कैश हमारे पास अच्छा खासा हो जाता है, ठीक है। तो अब मैं क्या बोल रहा हूं, कैश मेरे पास आ गया है। अब मेरे पास दो ऑप्शन है, या तो वो कैश को ऑफिशियली बताऊं और उसके ऊपर जीएसटी और इनकम टैक्स भरूं और उसको व्हाइट कर दूं, या फिर कैश अपने पास ही रखूं, कोई जीएसटी नहीं, कोई इनकम टैक्स नहीं, वो मेरे पास हो गया ब्लैक मनी। बोलो क्या करना चाहिए, बोलो क्या करना चाहिए? तुम लोग को पता है ना ब्लैक मनी यही तो होता है भाई, क्या जिसके ऊपर टैक्स नहीं पे किया वो ब्लैक मनी, सिंपल। तो मेरे पास कैश आया है, समझो मेरे पास एक लाख रुपया कैश आया है, मेरे पास, तुम लोग ही बताओ, तुम लोग मेरे सीए हो, मेरे पास एक लाख रुपया कैश आया है, मेरे पास दो ऑप्शन है, या तो इसके ऊपर मैं पहले जीएसटी दूं, तो अठारह टका जीएसटी दिया तो बचा मेरे पास एटी टू थाउजेंड, फिर इसके ऊपर मैं तीस टका इनकम टैक्स दूं, ठीक है, कितना से पचास हजार का मेरा खर्चा हो गया, समझो ये एक लाख कैश जो आया है इस पे थर्टी थाउजेंड का मेरा एक्सपेंसेस हुआ, तो बचा कितना सेवेंटी थाउजेंड के ऊपर थर्टी परसेंट। समझे क्या तुम लोग? भाई टैक्स तो नेट इनकम के ऊपर लगता है, तो एक लाख में से, से तीस हजार रुपए का मेरा से खर्चा हो गया, या ये, या ये ले लो एटी टू थाउजेंड अभी जो बचा है उसमें से, से तीस हजार रुपए का मेरा खर्चा हो गया, तो कितना बचा eighty two thousand minus thirty two thousand, thirty thousand कितना होता है फिफ्टी टू थाउजेंड का तीस परसेंट <clears throat> कितना हो गया अप्रोक्सीमेटली अठारह हजार। तो ये एटी टू थाउजेंड में से और अठारह हजार काट दो, भाई मेरा कैलसी कितना ये सुनो ना, ये एटी टू थाउजेंड में से और अठारह हजार काट दो तो बचता है मेरे पास खाली सिक्सटी फोर थाउजेंड। अब सुनो ध्यान से, सुनो ध्यान से, दो ऑप्शन है मेरे पास। ये देखो, ये ना मैं गवर्नमेंट को कुछ सिखाना चाहता हूं, अगर गवर्नमेंट के कुछ पल्ले पड़े तो। एक लाख का कैश जिस आदमी के पास आया, अगर वो <coughs> इज्जत से चले हुए तो उसको अठारह टका जीएसटी माइनस कर देगा, वो तीस टका इनकम टैक्स माइनस कर देगा, उसके पास खाली सिक्सटी फोर थाउजेंड बचेगा। इसमें भी सेस वेस माइनस करके खाली सिक्सटी थाउजेंड बचेगा उसके पास। और जो कैश का कैश ही रखे उसके पास प्योर कैश का कैश ही रहेगा। आप मेरे को बताओ क्या करना चाहिए? आदमी को एक लाख का सिक्सटी थाउजेंड कर लेना चाहिए, या वो सोचेगा भाई पागल है क्या, चालीस टका मेरा फुकट का गवर्नमेंट को दे दूं, मिलने क्या वाला है पोटोल्स के एक लाख अपने पास ही रखू। क्या करना चाहिए बोलो, क्या करोगे बोलो बोलो, चल चल। या तो मैं ये एक लाख का सिक्सटी फोर थाउजेंड में कर, कर दूं, थर्टी सिक्स परसेंट घुस गया ऐसे ही देखते देखते, या फिर ये एक लाख को मैं एक लाख रहने देता हूं। तो तुम लोग सब लोग मुझे पता है क्या जवाब सोच रहे हो, सर एक लाख का एक लाख ही रहने दो ना सर, क्यों फुकट में सर सिक्सटी फोर थाउजेंड कर रहे हो, तो अपने पास रखो, सब लोग यही बोल रहे हैं, बराबर है। तो अब ये मेरे पास एक लाख रुपया कैश जमा हो गया, अब मैं क्या करूं बोलो। कैश से अगर आपको कोई एसेट खरीदना है तो आपके पास दो ही चीज है, या तो रियल एस्टेट या तो गोल्ड, तीसरा और कोई ऑप्शन ही नहीं है। हो तो मुझे बताना, तीसरा और कोई ऑप्शन ही नहीं है। या तो आप गोल्ड खरीदोगे या तो आप रियल एस्टेट खरीदोगे। अब रियल एस्टेट खरीदना है तो लाख दो लाख में तो कुछ आएगा नहीं, उसके लिए तो करोड़ रुपया चाहिए, एटलीस्ट बॉम्बे में तो तीन चार करोड़ के नीचे कुछ आएगा नहीं। तो आप मेरे पास है ना पांच लाख रुपए का कैश आया है, मेरे पास पांच लाख रुपए का कैश आया है, मैं क्या करूं? पांच लाख में से चालीस टका माइनस दो लाख रुपए गवर्नमेंट को टैक्स देके दो दो लाख रुपए गवर्नमेंट को टैक्स दे दूं क्या? या फिर आप बोलते हो कि सर ऐसा करो, आपके पास जो सर एक लाख आया है ना सर, उससे आप गोल्ड खरीद लो, पांच लाख कैश आया ना गोल्ड खरीद लो सर, गोल्ड खरीद लो। क्या बोलते हो, क्या करूं? ए जवाब दो रे, लाइव वालों जवाब दो रे, तुम्हारा वेट कर रहा हूं, बताओ क्या करूं? डेफिनेटली आप बोलोगे सर चुपचाप गोल्ड ले लो, चुपचाप गोल्ड ले लो। और आप लोग की बात सुन के, आप लोग मेरे सीए हो, आप लोग मेरे सीए हो, आप लोग जो बोलोगे वो मानूंगा। आप लोग की बात सुन के मैंने भी थोड़ा गोल्ड ले लिया, फिजिकल गोल्ड ले लिया, गोल्ड ले लो जूही, हाँ। तो मैंने क्या ले लिया, फिजिकल गोल्ड खरीद लिया। बोला चलो आए, आने दे, आने दे।
तो मैं, हमारा एक सोनार है, सोनार मतलब जो गोल्ड का ज्वेलर शॉप होता है, उसके पास गया मैं, उसने बोला कि चल भाई मेरे पास कैश है, गोल्ड दे दे। उसने बोला कुछ दो लाख के ऊपर टीडीएस टीसीएस का टाइम पास है। मैं बोला दो लाख का मत दे भाई, आज वन लाख फिफ्टी थाउजेंड का दे, कल वन लाख फिफ्टी थाउजेंड का दे दे और बाद में एक लाख का दे दे यार। ऐसे करके हम लोग ने पांच लाख मैंने उसको कैश दे दिया। ये सब इमेजिनरी है, तुम लोग भाई बोल मत देना सर अब भी बाकी था इनकम टैक्स जीएसटी डिपार्टमेंट को अब भी बता दो सर, अब भी बता दो। अरे नहीं रे भाई, खाली एग्जाम्पल है। तो मैंने क्या किया, मैंने फिजिकल गोल्ड ले लिया मेरे पास, ठीक है। अब सुनो, कहानी यहां से स्टार्ट होती है। मेरे पास फिजिकल गोल्ड आ गया। अब मेरा जो सीए था वो था चंदन बिटवा, मेरा जो सीए था वो चंदन बिटवा था। अब चंदन बिटवा को पता है मेरे पास सर के पास गोल्ड है, ठीक है। अब हुआ क्या, सुनो ध्यान से सुनो। तीन महीने बाद चंदन बिटवा का शादी है, तीन महीने बाद चंदन बिटवा का शादी है। अब शादी में आप लोग सब लोग को पता है कि गोल्ड का जरूरत पड़ता है, बराबर है। चंदन का क्या है, तीन महीने बाद marriage, after three month marriage है, ठीक है। अब उसको पता है कि संकल्प सर के पास गोल्ड है, उसको पता है कि संकल्प सर के पास गोल्ड है। अब मैरिज में आप लोग सब लोग को पता है कि गोल्ड की जरूरत लगती है, इसको पता है कि संकल्प सर के पास गोल्ड पड़ा है। से फॉर एग्जाम्पल इसको चाहिए, देख लेते हैं, सौ ग्राम गोल्ड, सौ ग्राम गोल्ड चाहिए, ठीक है। आज गोल्ड का भाव क्या चल रहा है, चलो अपन लोग ले लेते हैं पचास हजार रुपया पर टेन ग्राम पर तोला। तोला मतलब समझते हो, तोला घर पे आप लोग ने सुना होगा, मम्मी लोग यूज करती है वर्ड तोला। तोला मतलब टेन ग्राम, तो पचास हजार रुपया तोला चल रहा है गोल्ड, पचास हजार रुपया तोला चल रहा है गोल्ड, ठीक है। नाउ एक सेकंड, इतना समझ में आ रहा है आप लोग को, बराबर है। अब चंदन ने संकल्प सर को फोन लगाया और संकल्प सर को बोला, संकल्प सर मुझे है ना गोल्ड चाहिए। बोला हाँ तो लेना, कौन ना बोल रहा है। बट वो क्या बोलता है, संकल्प सर एक काम करो ना, मुझे ना ये जो गोल्ड है ना गोल्ड, मुझे ये जो गोल्ड है ना गोल्ड, वो आप क्या प्राइस पे फ्रीज करके दे सकते हो आज का आज ही, मुझे चाहिए तीन महीने बाद। मैंने बोला सुन, तेरे को मैं, तेरे को मैं फिफ्टी टू थाउजेंड के हिसाब से गोल्ड को फ्रीज कर देता हूं, तेरे लिए गोल्ड का प्राइस फ्रीज कर देता हूं, तेरे लिए गोल्ड का प्राइस फ्रीज कर देता हूं फिफ्टी टू थाउजेंड के हिसाब से, ठीक है। अब तीन महीने बाद क्या होगा आप लोग मुझे बताओ। तीन महीने बाद चंदन संकल्प सर के पास जाएगा, क्या करेगा, उसको कितना सौ ग्राम गोल्ड चाहिए, दस ग्राम का फिफ्टी टू थाउजेंड ये लोग ने फ्रीज किया था, अरे भाई संकल्प सर ने और चंदन बिटवा ने एक तोला का फिफ्टी टू थाउजेंड फ्रीज किया था, बराबर है। तो चंदन गया संकल्प सर के पास और बोला कि सर मेरे को अभी मेरा शादी है सर, आप आना और मुझे गोल्ड दे दो ना। तो क्या भाव पे फ्रीज किया था? Fifty two thousand into hundred gram, fifty two thousand पर टेन ग्राम, बराबर है। और ऐसे ही दस तोला का बात हुआ तो टोटल कितना अमाउंट आया? फटाफट सब लोग कैलकुलेट करके बताओ, फटाफट सब लोग कैलकुलेट करके बताओ कितना हो जाता है। एवरीबॉडी कम ऑन, अरे बोलो बोलो, सौ ग्राम का बात हुआ ना अपना। ये क्या हो गया? ए, एक सेकंड ना। हाँ भाई, तो तीन महीने बाद अब जब चंदन बिटवा आएगा तो क्या होगा? क्या होगा चंदन बिटवा और मेरा? चंदन बिटवा आएगा, मुझे बोलेगा कि सर मैं आपको पांच लाख बीस हजार रुपया देता हूं, आप मुझे फिजिकल दस तोला फिजिकल गोल्ड दे दो, बराबर है। इस पूरे ट्रांजैक्शन को क्या कहते हैं पहले वो बताओ। इस पूरा जो हम लोग ने ट्रांजैक्शन एंटर किया, हाँ भाई, इस पूरे ट्रांजैक्शन को क्या कहते हैं? बोलो बोलो, चल चल। करेक्ट, इस पूरे ट्रांजैक्शन को कहते हैं फॉरवर्ड ट्रांजैक्शन। एकदम करेक्ट भाई, एकदम करेक्ट, एकदम करेक्ट। इस पूरे ट्रांजैक्शन को कहते हैं फॉरवर्ड ट्रांजैक्शन, क्योंकि आप लोग ने फॉरवर्ड एंटर किया, फिजिकल गोल्ड भी एक्सचेंज हो रहा है। चंदन बिटवा गया संकल्प सर के पास, संकल्प सर ने एक्चुअली चंदन बिटवा को दस ग्राम सौ ग्राम का गोल्ड दिया, कैश ट्रांजैक्शन हुआ, गेम खत्म, बराबर है। गोल्ड, सो एक्चुअली गोल्ड का ट्रांजैक्शन हो गया और काम खत्म हो गया। This is a classic case of a forward transaction. अब सुनो, अब सुनो, ये मैंने क्यों एग्जांपल दिया, अब सुनो। अब यहां से आएगा मेरा फ्यूचर्स। अब अगर यहां पे चंदन एंड संकल्प अभी भी गोल्ड का ही ट्रांजैक्शन करते हैं, चंदन संकल्प को बोलता है, चंदन संकल्प को बोलता है कि सुनो संकल्प सर, अब ना मेरे को मेरा शादी तो हो गया, तीन महीने बाद वापस से आया चंदन, बोलता है कि सर अब मेरा ना शादी तो हो गया, अब मेरे को गोल्ड नहीं चाहिए, अब मेरे को गोल्ड का खाली ट्रांजैक्शन करना है। अब मेरे को खाली गोल्ड का ट्रांजैक्शन करना है। तब संकल्प सर समझ गया, अच्छा तो तुझे फ्यूचर्स में खेलना है गोल्ड के। चंदन बोला हाँ सर। अब यहाँ पे हम लोग दोनों का ट्रांजैक्शन क्या होगा समझना ध्यान से। Sankalp and Chandan enter into a transaction जहाँ पे चंदन बोल रहा है कि सर मेरे हिसाब से तो है ना यहाँ से प्राइस बढ़ने वाला है, यहाँ से प्राइस बढ़ने वाला है, ठीक है। एंड संकल्प बोल रहा है नहीं नहीं यहाँ से तो प्राइस नीचे जाएगा यार, क्या बोल रहा है। तो चंदन एंड संकल्प ने एक ट्रांजैक्शन एंटर किया, किस दिन? ऑन फर्स्ट ऑफ जैन, जिस दिन भाव था पचास हजार, भाव था पचास हजार। चंदन ने बोला कि सर भाव बढ़ेगा, आप देखना। संकल्प ने बोला देख लेंगे, जो भी होगा देखा जाएगा। अब यहाँ पे ये लोग दोनों ने क्या किया पता है क्या? They are entering into a futures transaction. Futures transaction. Chandan क्या सोच रहा है, क्या होने वाला है? भाव बोलो बोलो, टेल टेल, भाव, अरे बोलो ना। चंदन क्या सोच रहा है, भाव क्या होने वाला है? बढ़ने वाला है, बराबर है। So so he is going to long buy के जगह पे लॉन्ग लिखा चलेगा ना, समझते हो तुम लोग कि चलो बाय लिखता हूं तुम्हारी लैंग्वेज में। तो चंदन क्या कर रहा है पता है क्या? He is buying gold futures, ठीक है। संकल्प को क्या लग रहा है, क्या होने वाला है? क्या लग रहा है संकल्प को, क्या होने वाला है? गिरने वाला है, बराबर है। तो Sankalp is selling gold futures. अब सुनना, चंदन ने, चंदन ने बाय किया गोल्ड फ्यूचर्स एट फिफ्टी थाउजेंड, संकल्प ने सेल किया gold futures at fifty thousand, at fifty thousand, ठीक है। अब इन दोनों का जो फ्यूचर्स का एक्सपायरी है से वो एक महीने के बाद का है, <clears throat> expiry होता है इसमें एक महीने के बाद का एक्सपायरी है फॉर एग्जाम्पल, ठीक है। अब <coughs> दो सिचुएशंस होगा, दो सिचुएशंस होगा। समझो कि भाव फिफ्टी थाउजेंड से हो गया, ध्यान से सुनना प्लीज, ये सबसे डिफाइनिंग मोमेंट है। समझो भाव हो गया फिफ्टी थाउजेंड से फिफ्टी टू थाउजेंड, क्या हो गया? फिफ्टी टू थाउजेंड। अब सुनो, चंदन ने कितने पे गोल्ड फ्यूचर्स बाय किया था? फिफ्टी थाउजेंड पे। अब कितना हो गया है? फिफ्टी टू थाउजेंड पे। फ्यूचर्स बोलता है जो भी आपने ट्रांजैक्शन किया है ना, एक्सपायरी पे उसको रिवर्स कर दो।
एक्सपायरी पे उसको रिवर्स कर दो। तो जब ये ट्रांजैक्शन रिवर्स होगा तो चंदन ने तब बाय किया था, अभी वो क्या करेगा? सेल करेगा गोल्ड फ्यूचर्स। अच्छा अभी गोल्ड फ्यूचर्स का क्या भाव चल रहा है? 52,000। तो चंदन को क्या हो जाएगा? 2,000 का profit. At the same time Chandan ने बाय किया था गोल्ड फ्यूचर्स, सामने किसी ने क्या किया है? वही गोल्ड फ्यूचर्स को चंदन को सेल किया है। अब उसको भी अपना ट्रांजैक्शन रिवर्स करना पड़ेगा भाई। हाँ हाँ, तो उसको भी अपना ट्रांजैक्शन रिवर्स करना पड़ेगा। वो अपना ट्रांजैक्शन कैसे रिवर्स करेगा? By buying gold future, by buying gold futures. वो दिन का भाव, क्या दिन का भाव? 52,000 पे। उसने तो सेल किया है 50,000 पे। अब आज की रेट पे उसको एक्सपायरी पे स्क्वायर ऑफ करना ही पड़ता है, उसको 52,000 पे स्क्वायर ऑफ करना पड़ेगा। उसको क्या हो गया? 2,000 का लॉस। क्या हो गया? 2,000 का लॉस। अब मुझे बताओ, क्या यहाँ पे कहीं पे भी गोल्ड फिजिकल बाइंग या सेलिंग हुआ क्या? नहीं। बट can I से चंदन के अकाउंट से 50,000 गया था, सेल किया, 52,000 आ गया, नेट उसको 2,000 का प्रॉफिट हो गया। तो कहना है इससे ट्रांजैक्शन नेट ऑफ हो गया without physical delivery, transaction set off हो गया विदाउट फिजिकल डिलीवरी, और एक का फायदा दूसरे का नुकसान। एग्जैक्टली यही है फ्यूचर्स का गेम। उसमें भी फॉरवर्ड में भी एक का फायदा दूसरे का नुकसान वो है, बट यहाँ पे without physical transaction internal settlement हो गया। बीच में बैठा है कौन? बीच में बैठा है सबका बाप, और वो है स्टॉक मार्केट। सर इससे स्टॉक मार्केट को क्या फायदा हुआ? उसको मिल गया ब्रोकरेज। <laughs> अभी अंडरस्टैंडिंग समझ रहे हो? अब दोनों का जो इच्छा था वो पूरा हो गया। चंदन को लग रहा था गोल्ड बढ़ेगा, उसने उसके ऊपर बेट किया, कमा लिया। संकल्प को लग रहा था गोल्ड कम होगा, उसने उस पर बेट किया, गवा दिया। व्हाटएवर। अब ऑब्वियसली संकल्प का जो प्रिडिक्शन था वो रॉन्ग होगा तो वो गवाएगा ही ना, सीधी सी बात है, समझ रहे हो? अब इसका ऑपोजिट भी हो सकता है, इसका ऑपोजिट भी हो सकता है। या समझो अभी दूसरा एग्जांपल लेते हैं, समझो यहाँ पे अभी अपन सिल्वर का एग्जांपल लेते हैं, ठीक है। अब वापस से सिल्वर में भी अब कोई और आ जाओ, तुम लोग में से कोई और आ जाओ, सिल्वर का ट्रांजैक्शन कौन करेगा मेरे साथ? <clears throat> Silver का ट्रांजैक्शन मेरे साथ कौन करेगा? बोलो बोलो, टेल टेल। सिल्वर का ट्रांजैक्शन कौन करेगा मेरे साथ? गोल्ड का ट्रांजैक्शन चंदन बिटवा ने किया था। <coughs> आजा, विशाल आ गया, विशाल विशाल, क्या बात है। तो अब समझो फॉर एग्जाम्पल विशाल और मेरे बीच हो गया सिल्वर का ट्रांजैक्शन, और ये आ जाता है बीच में इधर संकल्प, और बीच में है कौन? Stock exchange. अब सुनो ट्रांजैक्शन क्या हुआ, अब सुनो ट्रांजैक्शन क्या हुआ। विशाल को लग रहा है सर सिल्वर तेजी में है, सर सिल्वर बढ़ने ही वाला है। तो अब फर्स्ट जैन को Vishal enters into a transaction to buy silver future, ठीक है। इस दिन पे रेट क्या चल रहा है सिल्वर का? रुपी सेवेंटी फाइव थाउजेंड, बराबर है। <coughs> अब यहाँ पे संकल्प ने बोला सेल, समझो संकल्प नहीं, अभी चंदन है बीच में। चंदन ने क्या फायदा कर लिया उधर गोल्ड में, पर उसको लग रहा है सिल्वर गिरेगा। तो चंदन बोलता है सर सेल करो, सिल्वर तो गिरने वाला है, सेल सिल्वर फ्यूचर्स। अब हुआ क्या, ध्यान से समझना, हुआ क्या ध्यान से समझना। मेरा यहाँ पे जो फ्यूचर्स था सिल्वर का वो हो गया रुपीज सेवेंटी नाइन थाउजेंड। अब बोलो क्या ट्रांजैक्शन होगा, अब बोलो क्या ट्रांजैक्शन होगा एक्सपायरी पे। एक्सपायरी कभी एक्सपायरी फर्स्ट अप्रैल को एक्सपायरी है, क्या होगा एक्सपायरी पे आप बताओगे? कमान। इसने बाय सिल्वर फ्यूचर किया है सेवेंटी फाइव थाउजेंड पे, इसने सेल सिल्वर फ्यूचर किया है सेवेंटी फाइव थाउजेंड पे। मुझे बताओ क्या होगा, विशाल क्या करेगा? <clears throat> बोलो, जवाब दो। नहीं जूही, सीधा जूही ने बोल दिया चार हजार का प्रॉफिट। जूही ओ मैडम थोड़ा स्टेप बाय स्टेप जाने यार, पहला लेक्चर है यार, बाद में तुम लोगों को डायरेक्ट ही करना है, पहला लेक्चर में तो यार थोड़ा धीरे धीरे जाना। <coughs> ये देखो महिमा भी सीधा चार हजार का गेन। अरे पर क्या हुआ है वो बताओ ना पूरा। हाँ एक्सपायरी पे क्या करेगा विशाल? स्क्वायर ऑफ करेगा। ये सब टर्म्स यूज करो। विशाल क्या करेगा? स्क्वायर ऑफ करेगा। कैफे स्क्वायर ऑफ करेगा। He will sell silver at seventy nine thousand. चार हजार का उसको हो गया प्रॉफिट। क्या वो लोग ने सिल्वर एक्चुअली बाय या सेल किया? क्या विशाल ने एक्चुअली सिल्वर बाय या सेल किया? नहीं, वो किया होता तो वो फॉरवर्ड मार्केट होता। यहाँ पे सिल्वर के ऊपर वो खेल गया, चार हजार रुपए का फायदा हो गया। अब चंदन क्या करेगा? अब सुनो, कहानी में ट्विस्ट डाल रहा हूं, ध्यान से सुनना। चंदन क्या करेगा?
फर्स्ट अप्रैल को चंदन क्या करेगा? बोलो बोलो, चल चल। हाँ चंदन क्या करेगा? सर चंदन बाय करेगा, चंदन बाय करेगा क्या? एट द रेट 79,000 में, एट द रेट 79,000 में। But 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 buy करने के लिए आपको बाय का आप ट्रांजैक्शन मारोगे, बराबर है। अब से फॉर एग्जांपल चंदन फरार है, एक्सपायरी डेट पे चंदन अवेलेबल ही नहीं है। अब यहाँ पे क्या होगा, विशाल सेल करेगा, बराबर है। अब विशाल अगर सेल कर रहा है तो सामने चंदन बाय करेगा, क्योंकि वो लोग दोनों का ट्रांजैक्शन हुआ हुआ है, बराबर है। बट यहाँ पे बीच में स्टॉक एक्सचेंज है, स्टॉक एक्सचेंज ने चंदन को फोन किया और बोला कि सुन भाई, स्क्वायर ऑफ का टाइम आ गया है, बाय कर ले। चंदन बोल रहा है मेरे पास तो पैसा नहीं है, मैं बाय नहीं कर सकता, और उसने फोन कट कर दिया और फिर उसने फोन स्विच ऑफ करके फोन फेंक दिया। स्टॉक एक्सचेंज ने बोला अरे यार अब इसके घर पे जाना पड़ेगा, तो ये लोग पहुँच गए चंदन बिटवा के घर पे, बिहार पे। स्टॉक एक्सचेंज ने देखा कि उसने जो एड्रेस दिया हुआ है वो नकली एड्रेस है, फर्जी एड्रेस है, वहाँ पे कोई है ही नहीं और चंदन का कोई नामो निशान नहीं, खत्म, गया, टाटा बाय बाय, चंदन गायब। विशाल बोल रहा है स्टॉक एक्सचेंज को, स्टॉक एक्सचेंज देख मुझे नहीं पता है, मुझे मेरा पैसा चाहिए, मैंने तेरे तो इंटरमीडिएरी रखा है, तेरे भरोसे पे मैंने ये ट्रांजैक्शन किया, मुझे मेरा पैसा चाहिए। स्टॉक एक्सचेंज बोल रहा है तो मैं क्या मेरे जेब से निकाल के दूं क्या? विशाल बोल रहा है हाँ, तुझे तेरे जेब से निकाल के देना है, मुझे मेरे को मेरा फायदा हुआ है, मेरे को ये फायदा चाहिए। ऐसे सिचुएशन में अब स्टॉक एक्सचेंज के पास ऑप्शन नहीं था, कॉन्ट्रैक्ट किया था विशाल के साथ, स्टॉक एक्सचेंज को वो 79,000 चंदन के बिहाफ पे लेके बाय करके करना पड़ा ये ट्रांजैक्शन को स्क्वायर ऑफ। सोचो अब ऐसा नेक्स्ट टाइम ना हो, इसके लिए स्टॉक एक्सचेंज को क्या करना चाहिए आप ही बताओ। ये चंदन जैसे लोग जो पैसा लेके भाग गए हैं, वो लोग आगे वापस से स्टॉक एक्सचेंज को चूना ला लगाए, ओए चूना लगा गया चूना, ऐसा हालत हो गया स्टॉक एक्सचेंज का। ऐसा ना हो चंदन बिटवा के, के जो सिनारियो है, तो उसके लिए स्टॉक एक्सचेंज क्या करेगा आप मुझे बताओ। हाई ब्रोकरेज नहीं, सिक्योरिटी डिपॉजिट ले लेगा। चंदन ने ही सही जवाब दिया है, एकदम सही। ऐसा डिफॉल्ट आगे ना हो इसके लिए, ऐसा डिफॉल्ट आगे ना हो इसके लिए स्टॉक एक्सचेंज बोलेगा कि भाई जो भी फ्यूचर में ट्रांजैक्शन करेगा मुझे उसके पास से सिक्योरिटी डिपॉजिट चाहिए। मालूम है रेंट, अगर अपन लोग कभी रेंट पे किधर रहने को गए तो सामने वाला सिक्योरिटी डिपॉजिट ले लेता है कि भाई कभी आपने रेंट देने में डिफॉल्ट किया या आपने कोई उसके अंदर का घर का कुछ खराब कर दिया तो वो सिक्योरिटी डिपॉजिट से काट सकता है, तो वो सिक्योरिटी डिपॉजिट से काट सकता है। वैसा ही कुछ स्टॉक एक्सचेंज ने बोला अब हम भी सिक्योरिटी डिपॉजिट रखेंगे, अगर इस चंदन बिटवा ने डिफॉल्ट किया तो हमारे पास उसका डिपॉजिट है, सीधा उसी से विशाल को पैसा दे देंगे, खुद के जेब से कुछ नहीं जाना चाहिए। इस सिक्योरिटी डिपॉजिट को कहते हैं मार्जिन मनी। इस सिक्योरिटी डिपॉजिट को कहते हैं मार्जिन। होता वो सिक्योरिटी डिपॉजिट है, बट उसको अब अपनी लैंग्वेज में अपन क्या बोलेंगे, अपनी लैंग्वेज में अपन उसको क्या बोलेंगे, मार्जिन मनी। क्या आपको पूरा फ्यूचर्स का ट्रांजैक्शन समझ में आया? ये मैंने आपको अपने अपने उसमें पढ़ाया, पर्सनल लेवल पे पढ़ा रहा हूँ, इंस्टीट्यूट बीच में नहीं है। हाँ, वो एकदम टिपिकल डेफिनेशन वेफिनेशन दूंगा सब, टेंशन मत लो। बट अभी मैं आपको हार्ट टू हार्ट पढ़ा रहा हूँ, हार्ट टू हार्ट पढ़ा रहा हूँ। भूल गया हूं मैं कि आप मेरे लिए कोई इंस्टीट्यूट के थ्रू कनेक्टेड हो, भूल गया हूं मैं कि मैं एक चार्टर्ड हूं, भूल गया हूं मैं कि आप मेरे स्टूडेंट्स हो, आप और मैं कुछ साथ में सीखने के लिए आए हैं which is futures. बस उसी लेवल पे पढ़ा रहा हूं। क्या एवरीबॉडी सबको समझ गुड़ू? बोलो बोलो, चल चल, समझा सर समझा। अब इवेंचुअली है ना, इवेंचुअली होता एडजस्टमेंट ऐसे ही है, इसको फोर थाउजेंड का प्रॉफिट, उसको फोर थाउजेंड का लॉस एंड गेम खत्म। एक्चुअल में, एक्चुअल में फ्यूचर्स ट्रांजैक्शन एफए ही होते हैं एक्चुअल में। हाँ बता रहा हूं, मजाक नहीं कर रहा हूं, ऑन अ जेन्युइन नोट। देखना है, देखना है तुम्हारे। हाँ, हाँ। देखो फ्यूचर्स में नहीं करता हूं क्योंकि फ्यूचर्स में ना बहुत मार्जिन चाहिए होता है और पैसा बहुत घुस जाता है यार, मतलब लॉस होता है ना तो यार इतना बड़ा लॉस होता है ना कि क्या ही बताऊं। तुम लोग मुझे इतना टेम्प्ट मत करो लेने के लिए प्लीज, पहले ही वो बोल रहा हूँ। बट एक है, मुझे, मुझे पहले सब लोग बताओ, क्या सब लोग को समझ में आया क्या हो रहा है फ्यूचर्स में? फ्यूचर्स ट्रांजैक्शन समझ में आया? क्लियर? जो बाय किया है उसको स्क्वायर ऑफ करना ही पड़ेगा, वो स्क्वायर ऑफ में ही आपका प्रॉफिट और लॉस छुपा हुआ है। रियल ट्रांजैक्शन हुआ क्या? नहीं। रियल में किसी ने गोल्ड सिल्वर का कुछ किया क्या? नहीं। पर सिल्वर के फ्यूचर्स में खेल गए। मुझे ये इतने सारे लोग बैठे हैं बट आंसर खाली दो तीन लोगों का ही आया। क्यों भाई? सब लोग का जवाब चाहिए मुझे। क्या आपको समझ गुड़ू, क्या आपको समझ गुड़ू? ये जो गोल्ड वाला, ये जो पूरा बताया, ये जो आप लोगों को पूरा बताया, वो दोनों क्या है? फ्यूचर्स ट्रांजैक्शन। जी हाँ, आओ निफ्टी के फ्यूचर में खेलना है, क्या बोलते हो पब्लिक?
मतलब भाई निफ्टी मैं तो बोल रहा हूँ फ्यूचर्स में खेलना यानी खतरनाक चीज है बॉस। चलो निफ्टी डालू, ये देखो निफ्टी एफ यू टी दिख रहा है, F U T, F U T, Nifty, very nice very nice. ये एफ यू टी दिख रहा है, एफ यू टी, बस यही है, यही है निफ्टी। क्या करना है, बाय करना है कि सेल करना है, क्या लग रहा है? अगर लग रहा है ऊपर जाने वाला है तो बाय करेंगे, अगर लग रहा है नीचे आने वाला है तो सेल करेंगे। बोलो क्या करना है? अभी तो मार्केट पूरा का पूरा बेरिश ही दिख रहा है, आप लोग को दिख भी रहा होगा यहाँ पे पूरा डाउन है, डन डन डन। क्या करूं बोलो? सेल करूंगा तो बाय करना पड़ेगा बाद में, करना है एक लॉट। इसमें ना लॉट्स में होता है ट्रेडिंग। ये देखो सत्रह हजार सात सौ सत्तर का निफ्टी पे चल रहा है। हाँ कर दो कर दो, बाय कर दो। क्या बात है, जानवी बाय बोल रही है, त्रिपाठी बाय बोल रहा है, बाय करूं? ये देखो कितना ज्यादा लग रहा है, मेरा एक लाख रुपया तो घुस जाएगा सीधा। कर दूं क्या? चलो जय माता दी, लेट्स रॉक। पांच सौ रुपया तो मेरा चार्जेस जाएगा यार। ट्रेड वैल्यू कितने का दिख रहा है? Eight lakh eighty eight thousand का। सेवनटीन सेवन हंड्रेड इंटू पचास, eight lakh eighty five thousand का मेरा ट्रेड वैल्यू है। Just imagine. बट इसमें ना क्या होता है वो अभी मैं सब लोगों को बताऊंगा। इसका दो ही फायदा है फ्यूचर्स में खेलने का, वो क्या है मैं बताऊं। सस्ता वाला, इससे सस्ता कोई है ही नहीं, इससे सस्ता कोई नहीं है। निफ्टी मिनी है बट मुझे नहीं लगता है कि वो इधर यहाँ पे है अभी लिस्टेड नहीं है। क्या बोलते हो बोलो?
साढ़े आठ लाख का ट्रांजैक्शन बैठ रहा है भाई, बोलो क्या करूं मैं, बाय करूं कि सेल कर दूं? Sir do what you think. हाँ हाँ सस्ता वाला नहीं है। नहीं मैं अभी भाई मेरे पास लॉजिक लगाने का टाइम नहीं है, ये तो खाली मैं तुम लोग को दिखा दूंगा कि ये देखो ऐसे बाय करते हैं, ऐसे सेल करते हैं, बस। और कुछ मेरा इसमें कोई मेरे को कुछ कमाना वमाना थोड़ी है, मतलब वो तो मैं फिर मेरा अलग से बैठ के करूंगा भाई। साढ़े आठ लाख का ये पूरा का पूरा ट्रांजैक्शन बैठ रहा है, साढ़े आठ लाख का, तुम सोच रहे हो, समझ रहे हो? साढ़े आठ लाख का ट्रांजैक्शन करना है, मुझे एक लाख का मार्जिन देना है उनको। मार्जिन कभी भी यूजुअली फिफ्टीन टू ट्वेंटी परसेंट होता है, तो एक lakh divide by eight lakh eighty five thousand, बारह टका मार्जिन ले रहे हैं, ठीक है, यूजुअली बीस टका होता है। चलो करते हैं, वन टू थ्री, आप लोग के नाम पे मैंने कंफर्म कर दिया, ऑर्डर is submitted. ये दिख रहा है लॉस लॉस लॉस, नहीं I will lose. ये देखो अभी लॉस है भाई अपना इतना। अच्छा you are lucky for me. Oh madam loss हो रहा है जानवी जी, भारी वाला। ठीक है, मुझे आप लोगों को खाली बताना था। सुनो अभी ये कैसे होता है ट्रांजैक्शन, ये मेरे को बताना था, एंड, uh, उसके लिए छोटा मोटा लॉस तो कोई बड़ी बात नहीं है, होते रहता है, बड़े बड़े शहरों में छोटी छोटी बातें होती रहती है सेनोरिटा। <laughs> सो यहाँ पे सो क्या होता है, सबसे पहला बात कि देखो आपने साढ़े आठ लाख का ट्रांजैक्शन किया बाय पेइंग वन लाख का मार्जिन। मार्जिन को कैसे एडजस्ट करते हैं वो सब मैं बताऊंगा। अब ये जो प्रॉफिट लॉस हो रहा है ना, ये क्या हो रहा है निफ्टी के मूवमेंट के ऊपर। निफ्टी जैसे जैसे ऊपर जाएगा, अपन लोग ने बाय किया है मतलब अपना लॉन्ग पोजीशन है, तो निफ्टी जैसे जैसे ऊपर जाएगा अपने को फायदा होगा, निफ्टी जैसे जैसे गिरेगा अपने को लॉस होगा। समझ रहे हो? सो, इस हिसाब से ये पूरा होता है। ये देखो ये लोग की धड़कनें ऊपर नीचे हो रही है, सर बेच दो ना, लॉस हो रहा है, क्या कर रहे हो? कोई बात नहीं यार, देखो घुसे हैं मार्केट में तो थोड़ा हाथ जलाएंगे, कोई टेंशन नहीं है, ऐसे ही सीखेंगे आप भी, हम भी, हम तो सीख चुके हैं ऐसे ही। बट आप लोग मुझे पहले कंफर्म करो, सब लोग सीख रहे हो, समझ रहे हो? अरे बहुत वॉलेटाइल है ये, बहुत वॉलेटाइल है, अपरंपार वॉलेटाइल है, तुम लोग सोच नहीं सकते हो। सर लॉस कर दो, सर सेल कर दो, लॉस हो जाएगा अभी इससे और क्या, लॉस ही हो रहा है, खतरनाक वाला। ओके चलता है। सो एनीवेज एवरीबॉडी समझे गुरु, जो गूगल ड्राइव वाले वो लोग को लग रहा होगा अरे सर हम लोग के साथ भी करो ना, अरे आओ आओ आओ, करते करते। अच्छा अब कुछ क्वेश्चंस आ रहे हैं, जैसे सर आज ही स्क्वायर ऑफ करना जरूरी है क्या? नहीं नहीं, last Thursday of the month, last Thursday of the month is expiry.
बट अगर जितना रुकोगे उतना दिल की धड़कनें और ऊपर नीचे होगी ना। और छोटा अमाउंट नहीं, बड़ा अमाउंट घुसा हुआ है अपना। और लास्ट डे तक अगर मैंने स्क्वायर ऑफ नहीं किया, सुनो, लास्ट डे तक स्क्वायर ऑफ नहीं किया, अभी क्या हो रहा है पता है, अभी खाली मार्जिन टू मार्जिन में जो डिफरेंस है वो सेटल हो रहा है। जैसे सपोज मैंने 17,800 पे बाय किया, अभी 17,800 पे 900 पे पहुँच गया या 17,500 पे, तो मुझे खाली difference multiply by lot size which is 50 देना है। अगर लास्ट डे तक मैंने रुका तो वो साढ़े आठ लाख रुपया पूरा देना पड़ेगा, क्योंकि मैंने बाय किया है ना, तो मुझे एक्चुअली वो ट्रांजेक्शन को एग्जीक्यूट करना पड़ेगा। वो साढ़े आठ लाख रुपया मेरे अकाउंट से घुस जाएगा सीधा, खट खट खट। सर फटाफट स्क्वायर ऑफ करो। ये दो मिनट के लिए, दो सेकंड के लिए प्रॉफिट आया था, दिखा प्रॉफिट। वोलेटिलिटी देख रहे हो भाई, ये निफ्टी में ही पॉसिबल है। मैंने मालूम है तुम लोगों को, मैंने फर्स्ट लेक्चर में बोला था शादी कर लो, निफ्टी से शादी कर लो, लाइफ सेट हो जाएगा। जानवी शादी नहीं कर रहा है ना तुझे, तू निफ्टी से शादी कर ले, मजाक नहीं कर रहा हूँ, लाइफ सेट हो जाएगा। Live trading in front of you guys, we are into a profit, we are looking at green. क्या बात है, क्या बात है, क्या बोलते हो, कर दूँ? चलो अब I think, uh, कर देते हैं, लालच बुरी बला है, मुझे सिखाना था, मैं आप लोगों को सिखा चुका हूँ। Let's close it. तो अब सुनो मैं क्या कर रहा हूँ, अब 17,770 दिख रहा है, मैं करता हूँ <clears throat> इसको, अब समझो मेरे को इसको एग्जिट मारना है, 205 का प्रॉफिट पे दिख रहा है। अगर मैं क्या बोल रहा हूँ, 17,766 पे मैंने बाय किया है, 17,766 पे मैंने बाय किया है, मैं मार्केट डाल देता हूँ कि अगर ये 17,000, अच्छा प्रॉफिट बढ़ते जा रहे हैं सर, अब तुम लोग बोल रहे हो बेच ही दो सर। समझो अभी 17,766 था, अब मैं इसको 17,700 पे बेच देता हूँ। चलो 17,800 पे मैं बोल दूँगा उसको, स्क्वायर ऑफ हो जाएगा ऑटोमेटिक, एग्जिट लो, मार्केट नहीं, मैं लिमिट डाल देता हूँ 17,800 पे, पे एग्जिट, तो 825 पे एग्जिट। वो 770 के रेंज में ही चल रहा है, चल 800 पे एग्जिट मार देता हूँ। चलो अब 17,800 होगा ना तो ऑटोमेटिकली सेल हो जाएगा। अभी 350 का प्रॉफिट दिख रहा है। अगर मैं अभी मैंने 17,800 पे डाल दिया है, अब अगर 17,800 पे आया तो ऑटोमेटिकली सेल हो जाएगा।
<coughs> मेरे से ज्यादा ये जो लाइव में बैठे हैं ना वो लोग उत्सुक है। But as I said, as I promise, you have done it. समझ गया? वो एक्सप्लेन बाद में करना सर, अभी भेज दो ना। ओके ओके ओके। तो इसको बोलते हैं लॉट। अभी देखो एक लॉट है, इधर देखो लिखा हुआ है, छोटे में दिख रहा होगा, one lot is equal to fifty, मतलब सत्रह हजार सात सौ का एक निफ्टी है। एक निफ्टी में आते हैं पचास, मल्टीप्लाई बाय पचास, eight lakh eighty five thousand. चलो मैं इसको मॉडिफाई करूं, हम्म, अच्छा मॉडिफाई करके गेन ले लूं, बुक कर दूं, चार सौ का प्रॉफिट हो गया देखते ही देखते। देखो तुम खामखा डर रहे थे। अब देखो मैं इसको मॉडिफाई कर सकता हूं। हम्म, अब देखो ऊपर नीचे हो रहा है, ये दिख रहा है सेवनटीन सेवन सिक्सटी नाइन दिख रहा है, ये दिख रहा है तुम लोग को। अब, अब लॉस में आ गए, अब अपन लोग लॉस में आ गए, लो और वेट करो, अब अपन लोग लॉस में आ गए। अब देखो अब अपन लोग लॉस में आ गए, ये देखो। <laughs> है ना मजेदार चीज बॉस, किलर है ये चीज, किलर है। सुनो अभी देखो, अभी जैसे मैंने ना डाला हुआ है कि ऑटोमेटिकली जैसे ही निफ्टी 17,800 पे आएगा वो सेल हो जाएगा। बट समझो अगर आपको चाहिए कि भाई नहीं उसके पहले मेरे को बेचना है, तो you can go to modify order और आप मार्केट क्लिक करोगे तो मार्केट पे सेल हो जाएगा, और आप जो अमाउंट डालोगे अगर उतने पे आया तो उतने पे सेल हो जाएगा ऑटोमेटिकली। वैसा अगर उतने पे आया तो, जैसे अभी अगर मैं सेवनटीन सेवन सेवेंटी फाइव डाल देता हूं और उतने पे आया तो वो उतने पे सेल हो जाएगा। वैसा वोलेटिलिटी देख रहे हो भाई, वोलेटिलिटी देख रहे हो तुम, माल लाओ वोलेटिलिटी। <coughs> ऊपर से आज मंडे तो वैसे भी मंडे को ज्यादा ही होता है। अब देखो मैंने मार्केट, मैंने लिमिट डाला हुआ है, लिमिट कितना था मेरा, तो अब मैं एग्जिट करना चाहता हूं मैं कर सकता हूं, नहीं करना है मैं नहीं करूंगा। अभी अपने, अभी अपन फिलहाल तो प्रॉफिट में चल रहे हैं। बोलो क्या करना है, प्रॉफिट में अभी अपन। ओ 775 market exit, order executed, total gain 327.5।
View close position, today's realised gain 327.5। क्या तुम लोग भी यार सब आर्टिकलशिप आर्टिकलशिप करते हो, ऐसा कुछ करो। 327.5 तुम लोग के सामने 15 मिनट में प्रॉफिट कमाया, मल्टीप्लाई बाय 25 दिन में ये करूँ तो मुझे ज्यादा प्रॉफिट मिल रहा है। तुम्हारे आर्टिकलशिप का स्टाइपेंड वाइपेंड कुछ नहीं है भाई, ये तो 15 मिनट का खाली। चलो समझ गए सब लोग फ्यूचर्स क्या होता है इन शॉर्ट, वही मेरे को बताना था, वो मैंने समझा दिया है पहले प्रैक्टिकल एग्जांपल से, यहाँ पे क्लोज करके भी। और एक चीज याद रखना, देखो दिल बड़ा होना तभी ये मार्केट में आना। भाई तुम लोग जब लॉस हो रहा था ना, मेरे से ज्यादा पैनिक तुम लोग कर रहे थे। I understand sir आपका पैसा हमको नहीं चाहिए, हमारी वजह से आपको लॉस हो, I understand, appreciate that fact, but दिल बड़ा रखने का। अभी ऐसे लॉस हो रहा तो मैं कोई पैनिक नहीं हुआ, लॉस हो रहा है, लॉस हो रहा है, लॉस हो रहा है, क्या करूं, इट्स ओके भाई, आए मार्केट में तो इट्स ओके, थोड़ा बहुत 19-20 लेके जाएँगे, वो ले, देके जाएँगे, कोई टेंशन नहीं। मेरा ऑलरेडी मार्जिन डिपॉजिटेड है, यस मेरा ऑलरेडी मार्जिन डिपॉजिटेड है, प्लस मेरे पास इतने सारे शेयर्स है उनके पास, अगर मैंने कुछ डिफॉल्ट किया तो वो शेयर से काट लेंगे, टेंशन मत लो। सो शेयर से अकाउंट से शेयर्स भेज देंगे वो लोग, मार्केट स्टॉक मार्केट मेरा शेयर्स भेज देगा, बोले यार तेरा मार्जिन के लिए ना मैं तेरा शेयर्स भेज दूँगा, मैं बेयर नहीं करूँगा, उससे मार्जिन इकट्ठा कर लूँगा अगर जरूरत पड़ा तो। बट उसके अलावा मेरे पास अच्छा खासा मैंने मार्जिन रखा हुआ है, क्योंकि मुझे आज ट्रांजैक्शन करना था तो मैंने रखा हुआ है। जीपे कर दो प्रॉफिट का, इस बैच में अभी तक लॉस नहीं हुआ, यस, तो मतलब तुम लोग एक्चुअली लकी हो यार। चलो great guys, I hope you like the adrenaline rush and अच्छी तरह से तुम लोगों को सब चीजें समझ गई होगी, right. So this is how you trade, this is how the market functions. अभी मार्केट देखो खराब हो गया थोड़ा। <coughs> चलो गाइस, गॉट इट।
चलो अब कहानी को आगे बढ़ाएँगे। अरे एकदम एकदम ब्रोकरेज का लॉस और ये गेन नेट ऑफ हुआ क्या सर? अरे हुआ रहेगा यार, अभी इतना मैं नहीं सोचता हूँ, खुश रहने का, ज्यादा दिमाग नहीं लगाने का। मेरा मेन इंटेंशन ना प्रॉफिट कमाने का था ना लॉस करने का था। मेन इंटेंशन था तुम लोग सीखे क्या, तुम लोग ने बोला हाँ, मैंने बोला वेल डन, बस यही मेरा काम था और कुछ नहीं था। बाकी <clears throat> बाकी सब चीजें होती रहेगी। चलो अभी क्लियर एवरीबॉडी। सो यहाँ पे क्या हुआ पता है क्या, मैंने कोई निफ्टी खरीदा नहीं, मैंने कोई निफ्टी बेचा नहीं, बट उसका जो डेरिवेटिव था फ्यूचर्स में वो मैंने ट्रांजैक्ट करके गेम कर लिया। ऐसे ही निफ्टी के जगह पे रिलायंस है, रिलायंस के जगह पे अगर आप लोग देखोगे तो टाटा है, किसी का भी आप फ्यूचर्स लेके खेल सकते हो। मजा आ गया ना लाइव ट्रेड में, सेम ईयर सेम ईयर, मजा आ गया मेरे को भी। एंड ग्रीन में बेचा तो और अच्छा लगा। स्टार्ट अपना मालूम है पूरा लॉस ही था, तब लग रहा था शिट गए। दैट्स हाउ इट इज यार, you win some you lose some, सही है। अच्छा अब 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 थोड़ा फॉरवर्ड फ्यूचर्स को और अगर मेरे को इसको ये करना है, आ, बोलते ना इसका डिस्टिंग्विश बताना है, तो मैं क्या बताऊँगा, चलो आओ देखते हैं, बोलो। अच्छा मुझे बताओ और कुछ तुम लोग को डिस्टिंग्विश वाला दिखा? You enjoyed it, we also enjoyed it, very good. Main point समझ में आया? यस। सो यहाँ पे फ्यूचर्स में क्या हो रहा है पता है? Transaction without delivery, transaction without delivery, और स्क्वायर ऑफ करना जरूरी है। बाय किया है सेल करना पड़ेगा। ऑप्शंस में याद है प्रीमियम पे किया है, अब आपको एग्जीक्यूट नहीं करना है मत करो, प्रीमियम गया उतना पूरा लॉस आपका, बट यहाँ पे एग्जीक्यूट करना पड़ेगा। लॉन्ग किया है तो शॉर्ट करना पड़ेगा स्क्वायर ऑफ करने के लिए, शॉर्ट किया है तो लॉन्ग करना पड़ेगा स्क्वायर ऑफ करने के लिए। उतना याद रखना, उतना याद रखना, समझे क्या? चल अब थर्ड पॉइंट पे, तो चंदन का पॉइंट है कि तो सर फ्यूचर्स में कौन करता है और क्यों करता है, बताऊँगा, सब बताऊँगा। थर्ड पे आते हैं, फॉरवर्ड्स में मुझे बताओ, आप लोग ने इतने सारे फॉरवर्ड ट्रांजैक्शन किया, जब आप बैंक के पास गए थे तो कुछ मार्जिन रखा था क्या? मुझे जरा बताओ ना, मुझे याद नहीं आ रहा है, मार्जिन रखा था क्या? अभी पूरा आंसर्स आप लोग ही दोगे, लाइव ट्रेड मारा है ना आप लोग ने, अब आप लोग नेक्स्ट लेवल पे हो, लाइव ट्रेड मारा है, लाइव ट्रेड, लाइव लेक्चर के लाइव ट्रेड, वाह। बोलो कुछ फॉरवर्ड जब आप लोग बैंक के पास करने को गए थे तो आप लोग ने कुछ मार्जिन रखा था क्या, हाँ या ना? In short margin requirement forward में येस एंड नो है, फ्यूचर्स में येस एंड नो है, क्या है मुझे आंसर दो सब लोग फटाफट।
Correct तृप्ति, एकदम करेक्ट। सर उधर फॉरवर्ड में तो कोई मार्जिन का रिक्वायरमेंट था ही नहीं, no margin required, yes margin required, बराबर है। अच्छा अब सुनो, because margin नहीं है यहाँ पे, अब मैंने और बैंक ने, समझो मैंने और चंदन ने यहाँ पे, मैंने और चंदन ने, अच्छा चलो यहाँ पे फ्यूचर्स में, हाँ, फ्यूचर्स में विशाल आया मेरे पास। अब मेरे को बताओ, विशाल बोलेगा कि सर स्क्वायर ऑफ करना है, अब चंदन बैकआउट कर सकता है क्या? फ्यूचर्स में जो सामने वाला पार्टी है वो बैकआउट कर सकता है क्या, हाँ या ना? और अगर उसने बैकआउट किया तो क्या करेंगे अपन? उसने बैकआउट किया तो कौन उसका लॉस कौन बेयर करेगा? स्टॉक एक्सचेंज? क्या होगा? करेक्ट, मार्जिन मनी से उसका काम हो जाएगा अपना, मार्जिन मनी से काम हो जाएगा, बराबर है। अब सुनो, यहाँ पे जब ये चंदन बिटवा आया मेरे पास, बोलते हैं सर तीन महीने बाद आपके से मैं गोल्ड लेके जाऊँगा, प्राइस अभी फ्रीज कर दो फिफ्टी टू थाउजेंड। अब तीन महीने बाद चंदन आया ही नहीं, दो महीने बाद चंदन का शादी टूट गया और मुझे पता है नहीं उसने, दो महीने बाद चंदन का शादी टूट गया, एग्जाम्पल है, और तीसरे महीने में चंदन आया ही नहीं, रफू चक्कर, फरार, एब्सकॉन्डिंग। अब मैं क्या कर सकता हूं चंदन के साथ? बोलो। मैं चंदन के घर पे गया, फेक एड्रेस, कुछ नहीं है। या फॉरवर्ड का एग्जांपल लो, मैं बैंक के पास गया, कुछ है ही नहीं बैंक के पास, क्या करेगा? कुछ नहीं कर सकते। सो यहाँ पे फॉरवर्ड में एक रिस्क है। क्या रिस्क है? काउंटर पार्टी डिफॉल्ट रिस्क, जो फ्यूचर में है क्या? नहीं, यहाँ पे नहीं है। क्यों? Because अपने पास मार्जिन है। समझ रहे हो तुम लोग कैसे ये डिस्टिंग्विश खुद बनाते जा रहे हो? मैं क्या बोल रहा हूं, ये इंस्टीट्यूट को जब अपन साइड पे रखते हैं तो ज्यादा बेटर समझ में आता है, नहीं?
बराबर के नहीं? चलो, so counter party default risk, no counter party default risk. अब अच्छा, और एक चीज, अब सुनो, अब सुनो, मेरा और चंदन का डील क्या हुआ था फॉरवर्ड में कि चंदन तीन महीने बाद आएगा मेरे पास, फिफ्टी टू थाउजेंड रुपीज के हिसाब से देगा, मैं उसको गोल्ड दूँगा। उसके पहले हम लोग का बैंक के साथ भी क्या इंपोर्टर एक्सपोर्टर का डील हुआ था, तीन महीने बाद बैंक के पास अपन जाएँगे, इंपोर्टर है तो वो कैश देंगे, डॉलर ले लेंगे या पाउंड का ट्रांजैक्शन कर देंगे और डील क्लोज, बराबर है। तो बीच में कुछ पॉसिबिलिटी नहीं है, बीच में कुछ पॉसिबिलिटी नहीं है। फ्यूचर्स में भाई पंद्रह मिनट में सेटलमेंट हो गया, पंद्रह मिनट में सेटलमेंट हो गया। तो फॉरवर्ड में अगर आप लोग देखोगे तो settlement is on maturity, settlement is on maturity. यहां पे daily, monthly, second to second settlement है। सो यहां पे अपन बोल सकते हो भाई डेली सेटलमेंट। और वो सेटलमेंट किधर होता है पता है? मार्जिन में हो जाता है, सीधा मार्जिन ऊपर नीचे हो जाता है, इन मार्जिन बैलेंस। Got it? चलो, और अच्छा मुझे बताओ कौन सा ज्यादा लिक्विड है? Correct, Meenal is absolutely right. इधर अपन लिख सकते हैं any time up to date of expiry. So any time up to date of expiry. अच्छा मुझे बताओ कौन सा ज्यादा लिक्विड है? फॉरवर्ड और फ्यूचर में कौन सा ज्यादा लिक्विड है? और है कितना सिंपल, तो फालतू में इसको ऑप्शन में छोड़ देते हैं। करेक्ट, फ्यूचर ज्यादा लिक्विड है क्योंकि जब चाहिए तब गेम खत्म कर दिया। यहाँ पे तो सेटलमेंट ऑन मैच्योरिटी होगा, वो भी एक वन टू वन है, कब कौन क्या होगा क्या पता। सो यहाँ पे we will say forwards are less liquidity, futures highly liquid. Okay, उसके बाद रेगुलेशन, किसमें रेगुलेशन ज्यादा है किसमें रेगुलेशन कम है, सोच समझ के जवाब देना।
किसमें रेगुलेशन ज्यादा है, किसमें रेगुलेशन कम है? देखो फॉरवर्ड में तो ओवर द काउंटर बात हो रहा है ना, मेरा और चंदन बिटवा का, मेरा और बैंक का, बीच में कोई है क्या? नहीं। फ्यूचर में कौन है बीच में? अपन सबका बाप बैठा है स्टॉक एक्सचेंज। स्टॉक एक्सचेंज को रेगुलेट करता है सेबी, तो भाई उधर अपन मचमच नहीं कर सकते। Correct. So we will say इधर लेस रेगुलेशन, इधर मोर रेगुलेशन। समझे? चलो अब आ, कौन हेजर्स कौन सा यूज करेगा और स्पेक्यूलेटर कौन सा यूज करेगा? क्या आप और मैं फॉरवर्ड यूज करेंगे या फ्यूचर यूज करेंगे? अच्छा, सबसे पहले आप और मैं कौन है? आप और मैं इंपोर्ट एक्सपोर्ट तो करते नहीं है, तो आप और मैं हेजर है कि स्पेक्यूलेटर है? आप और मैं, अपन लोग कोई इंपोर्ट एक्सपोर्ट का धंधा है ऐसा कुछ तो है नहीं, तो अपन लोग, अपन लोग हेजर्स है या स्पेक्यूलेटर्स है? अपन लोग स्पेक्यूलेटर्स है, बराबर। अपन लोग फॉरवर्ड यूज करेंगे या फ्यूचर्स यूज करेंगे? करेक्ट, अपन लोग फ्यूचर्स यूज करेंगे। ऑन द स्पॉट हुआ, फायदा हुआ, ले लिया, सेटल किया, गेम खत्म। फॉरवर्ड में तो यार बैंक के पास जाना पड़ेगा, counter over the counter, actual asset exchange होता है। अपने पास तो एसेट ही नहीं है, अपने पास तो एसेट ही नहीं है, क्या एक्सचेंज करेंगे? तो फॉरवर्ड में तो वो सब होता है। So majorly forward contract is used by hedgers. और ये आप और मैं जैसे निकम्मों के लिए, जिनको बेटिंग करना है, उनके लिए होता है फ्यूचर्स। आप लोग को लगा था कि आधे घंटे पहले कि सारे के सारे डिस्टिंग्विश आप लोग खुद दे पाओगे, ये सब कमाल है रियल लाइफ ट्रेडिंग का, लाइव ट्रेडिंग का कमाल है ये, और कुछ भी नहीं है। ए समझ गड़ू, चलो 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 कॉपी गड़ू, चलो लेते हैं अपन लोग एक छोटा सा अल्प विराम ब्रेक। मेरा मेन इंटेंशन ब्रेक के पहले यही था कि आपको समझा दूं फॉरवर्ड्स क्या होता है, पता ही था आपको, बट वो फ्यूचर से कैसे डिफरेंट है, क्योंकि कई बार लगेगा फॉरवर्ड और फ्यूचर तो सेम ही है, बट वो कैसे फ्यूचर से डिफरेंट है वो मैंने बता दिया। फ्यूचर्स क्या होता है वो मैंने बता दिया। फ्यूचर्स में ट्रेडिंग क्या होता है वो मैंने बता दिया। ब्रेक के पहले का जो मेरा काम था वो मैं कर चुका हूं। I hope everybody is crystal clear. Done? Please copy कर लो, पांच मिनट का ब्रेक ले लो, मिलते हैं ब्रेक के बाद।